तो hello everyone, I am Monica from IELTS9. इस वीडियो में मैं ये पूरा बताऊंगी कि ये जो क्वेश्चन स्टेटमेंट है जिसमें टू पार्ट क्वेश्चन है, एक पार्ट में बोल रहे हैं कि what are the reasons, दूसरे पार्ट में बोल रहे हैं do the advantages outweigh its disadvantages. तो हमें ये टू पार्ट क्वेश्चन को कैसे अटैम्प्ट करना है इसकी पूरी प्लानिंग समझाऊंगी एंड फॉर्मेट इसका क्या होना चाहिए एंड इंट्रोडक्शन uh, कैसे लिखना है, इसकी वोकेबलरी एंड पूरा ऐसे हम इस वीडियो में करने वाले हैं, ठीक है, with the help of some readymade lines. But थोड़ी सी रेडीमेड लाइन हमें जब मिल जाती हैं तो उसकी हेल्प से हम पूरे एसे के पॉइंट्स को एक्सप्लेन करने में थोड़ी हेल्प हो जाती है। तो कोई है इसमें हार्म नहीं है कि अगर हम ये लाइन यूज़ भी कर रहे हैं तो कुछ प्रॉब्लम नहीं, बाकी चीज़ें ठीक होनी चाहिए आपकी। तो अभी शुरू करते हैं। और ये जो एग्ज़ाम, ये जो क्वेश्चन पेपर है ये देखो आप, और ये जो क्वेश्चन पेपर जो मैं बता रही थी ये 16 March 2024 को भी आया है IELTS Exam में एंड 29 अप्रैल 2023 में भी आया था। एंड ये वाला क्वेश्चन तो it keeps repeating and repeating, मतलब काफ़ी सारे क्वेश्चन हैं जो रिपीट होते हैं। तो इससे अच्छा और क्या हो सकता है कि लास्ट के दो साल के या एक साल का पेपर आप कर लो। सारे क्वेश्चंस को मैंने अपनी चैनल पे भी किया है और दूसरे चैनल्स भी मिलेंगे आपको। तो IELTS writing task 2 है हमारा, इसमें टू पार्ट क्वेश्चंस हमें पूछा है और इसको हमें कैसे सॉल्व करना है, कैसे प्लान करना है, चलते हैं। अभी हमारे पास पता है आपको कि 40 मिनट्स हैं, तो उस 40 मिनट्स को हमें कैसे यूटिलाइज़ करना है। देखो फर्स्ट 5 मिनट्स या 6-7 मिनट भी लग जाते हैं शुरू में, हम प्लानिंग करेंगे इस ऐसे कि लास्ट 5 मिनट्स में हमें क्या करना है। अब प्लानिंग तो हो गई, लिख भी लिया, तो हमें लास्ट 5 मिनट्स में अपने लिखा हुआ ऐसे को पढ़ना है और जो भी हम जैसे लिखते हैं कुछ मिस्टेक वगैरह मिल जाती हैं तो उनको इरेज करके ठीक कर सकते हैं। अब मेन प्लानिंग पे आ जाते हैं। पहले क्वेश्चन स्टेटमेंट को 4-5 बार, 3-4 बार भाई पढ़ लो। अगर नहीं पढ़ोगे तो क्या होगा, हम गलत टॉपिक को चूज़ कर जाते हैं और कई बार हमारा ऐसे गलत डायरेक्शन में लिखा जाता है। तो पढ़ते हैं इसको। Nowadays more and more people are decide to have children later in their life. मतलब ज़्यादा से ज़्यादा लोग क्या डिसाइड कर रहे हैं कि अपने बच्चे वो लेटर uh, बाद में करेंगे अपनी लाइफ में। तो उसके क्या कारण हो सकते हैं और क्या इसके advantages outweigh its disadvantages करता है, ये हमें डिसाइड करके बताना है। तो दोनों क्वेश्चंस का आपको रिस्पॉन्ड करना है, आंसर देना है। ऐसा नहीं है कि रीज़न पे ही जोर दे लो, ऐसा नहीं है कि सिर्फ advantages लिखा हो disadvantages लिखा हो ये छोड़ दो, नहीं, आपको दोनों को इक्वली नंबर देना है, ठीक है। तो हमने इसको पढ़ लिया है 4 बार, इसको एनालाइज किया है, ये क्वेश्चन भी हमने एनालाइज कर दिया। इसका फॉर्मेट क्या रहेगा, देखो फॉर्मेट ये रहेगा।
इसका फॉर्मेट चेक करो। आ, चार पैराग्राफ तो आपको पता ही होते हैं। इंट्रोडक्शन है पहला, फिर बॉडी वन में हम reasons लिखेंगे, बॉडी टू में हम ये लिखेंगे advantages, disadvantages एंड फिर कंक्लूजन। बॉडी वन में क्या लिखेंगे, first part question, body two में लिखेंगे इसके बारे में, advantages भी उसी में लिखना है, disadvantages. बट बट यहाँ पे हम अभी ये नहीं कह सकते कि हम चार चार advantages लिखाएं या तीन तीन लिख देना, इसमें एक एक ही पॉइंट आएगा अभी, क्योंकि ये एक पैराग्राफ में ही सब एडजस्ट करना है हमें, ठीक है। या फिर एक छोटा पैराग्राफ अलग बना लो, एक में disadvantages लिख दो, फिर छोटे वाले में फिर advantages लिख दो, मतलब लिखना तो ये भी है। अब हमने क्वेश्चन स्टेटमेंट को पढ़ लिया, मेन टॉपिक अपना क्या निकल गया, ऐसे ही मेन टॉपिक वहाँ निकालना है कि more couples having children in later stage. People मतलब अब पीपल अकेला तो बंदा कुछ कर नहीं सकता है, तो ऑफ कोर्स वो कपल चाहिए, तो हम कपल्स की ही बात करेंगे। एंड फिर इसके रीज़न बताने हैं, ब्रेनस्टॉर्म करना है, एंड फिर वो आउटवे क्यों करता है, आउटवे क्या advantages सोचना है, disadvantages सोचना है, ठीक है। तो रीज़न क्या हो सकते हैं, तो देखो रीज़न आजकल क्या है कि जो जो कपल्स हैं, जो पीपल हैं, वो आजकल करियर ओरिएंटेड पीपल ज़्यादा हो गए हैं, वो अपने करियर पे ध्यान दे रहे हैं, ठीक है। और इस चक्कर में वो मैरिजेस भी लेट करते हैं, एज वेल एज बेबीज़ भी लेट होंगे। तो वो अपने, जैसे कुछ लोग सेटल्ड होते हैं अपने जॉब में या नहीं होते हैं, तो कुछ लोग अपने करियर, अपने पैशन को फॉलो करने के लिए वो ये सब इन झंझट में नहीं पड़ते। तो मतलब दिमाग में हमारे जन आइडियाज़ आ रहे हैं कि ये क्या कारण हो सकता है। तो मैंने ये सोचा कारण, मैंने रीज़न ये भी सोचा, और फाइनेंशियल प्रॉब्लम भी हो सकती है। अब कुछ कपल्स ऐसे होते हैं जिनकी सैलरी ज़्यादा नहीं होती है, और स्पेशली जब स्टार्ट करते हैं जॉब करियर तो फाइनेंसेस इतने नहीं होते, तो वो सोचते हैं कि अभी नहीं, बाद में हम बेबीज़ को लाएंगे तब हमारे पास ज़्यादा फाइनेंसेस होगी। तो ये हो गया। अब आउटवे इस क्वेश्चन का क्या है, अब हमें ये पक्का से पक्का बताना है कि इसके advantages outweigh disadvantages. अगर आपको लगता है कि इसके disadvantages ज़्यादा हैं इस advantages से, तो आप स्टेटमेंट को लिखोगे the disadvantages outweigh its advantages. तो मैं अभी इसमें लिखूंगी कि इसके disadvantages ज़्यादा हैं then advantages. क्या है, जैसे disadvantages जो हेल्थ है ना वो कपल की या लेडीज़ की वो इफ़ेक्ट होती है, जैसे मिसकैरेजेस हो सकते हैं, इनफर्टिलिटी बढ़ सकता है, और फिर उसकी वजह से डिवोर्स भी हो सकता है, ठीक है। और सोसाइटी को भी नुकसान होगा कि एक जनरेशन गैप हो जाएगा बीच में, काफ़ी गैप हो जाएगा, तो वो नुकसान ही होता है सोसाइटी में। और इसके advantages क्या हैं कि जब when they will plan their babies in late stages, at this time they are settled down in their profession and they are having good salaries and income from business and all. तो वो चाह रहे हैं कि when they will plan their babies definitely they will get good facilities, तो इसलिए फिर वो लेट होते हैं। ये advantages हैं, ये disadvantages हैं, ये reasons हैं, मतलब कॉजेज। अब उसके बाद अब बात आती है वोकेबलरी। ये वोकेबलरी क्या है, अब देखो इसमें ये क्वेश्चन है, इसी क्वेश्चन में से जो वर्ड्स हैं हमें बार बार ऐसे में लिखना होगा, people, children, later in their life, more and more. इसी इन्हीं वर्ड्स को अगर हम बार बार रिपीट करते रहे, सेम वर्ड्स को, children children children, people people people, their life, later in their life, later in their, so ये रिपीटिशन हो जाएगा। इस रिपीटिशन से बचने के लिए हमें इसको पहले क्वेश्चन स्टेटमेंट को uh, जो जो इंपॉर्टेंट वर्ड्स हैं उनको सर्कल कर लो, फिर दिमाग में सोचो कि इसके लिए पीपल के लिए मैं क्या-क्या लिख सकता हूँ। तो यहाँ लिख सकते हो वो वर्ड तो लिखो, क्योंकि एग्जाम में ये जैसे मैंने डेकोरेट किया आप ऐसे तो डेकोरेट नहीं करोगे, बट हाँ क्वेश्चन पेपर उस वर्ड के ऊपर ही थोड़ा साइड में ये वर्ड्स लिखो कि मैं पीपल की बजाय ये लिखूंगा, चिल्ड्रन की बजाय ये लिखूंगा, या नीचे जो स्पेस होती है वहाँ आप ऐसा प्लानिंग कर सकते हो। ठीक है, ये नहीं लिखने की ज़रूरत है, अब सीधा वो लिखो कि ये मतलब पहली लाइन में ये। तो नाउ ए डेज जैसे मैंने लगाया, इसकी जगह हम in the modern times, present times, in this day and age, in, in technical era and all कुछ भी लिख सकते हो। मोर एंड मोर, क्या मोर एंड मोर को हम लगाएंगे increasingly number of, to a greater extent, gradually more number of. People का हम लगाएंगे couples, working professional, masses, populace, married couple, married people लगा सकते हैं। To have children, to bear children, और इसका एक और लगा सकते हैं to bring their children into this world in the later age, later in life मतलब बाद में, at an older age, at an elderly stage, in later years, at an advance stage of life. ये देखो मैंने आपको सिनोनिम्स दिखाए, ठीक है। अब बॉडी, अब इंट्रोडक्शन लिखेंगे अभी हम। हाँ, अगर आप चाहो तो मुझे मेरे इस चैनल को, मैं मोनिका हूँ जैसे मैंने बताया था, IELTS9 जो है ना, IELTS9 Hindi, उसको आप प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा एंड साथ साथ में लाइक भी कर दीजिएगा, हो सके तो अच्छा कमेंट भी डाल के जाइएगा। अगर कुछ क्वेरीज हैं, कुछ पूछना है तो वो भी आप पूछ सकते हैं, मैं आंसर दूंगी। सो, ये हमारा क्वेश्चन था, इसका इंट्रोडक्शन कैसे, इंट्रोडक्शन का मतलब पहले बैकग्राउंड स्टेटमेंट, मतलब general statement about the topic. अगर वो नहीं आ रही है तो सीधा पैराफ्रेज कर दो क्वेश्चन स्टेटमेंट को, फिर अपना ओपिनियन दो, फिर बताओ कि ऐसे में आप क्या लिखने वाले हो।
अब मैंने क्या लिखा, देखो मैंने पैराफ्रेज से शुरू किया, नाउ इट इज़ की जगह in this day and age, फिर कोमा, फिर more and more people. So मैंने लिखा the increasingly number of working no and non working couples have have their children, to have लिखा ना, to have their children at an elderly, at an older ages in their lives, ठीक है। एट देयर, देयर मैंने लिखा एट देयर ओल्डर एजेस, ठीक है। ये हुआ पैराफ्रेजिंग ब्लू वाला। अब मैं अपना ओपिनियन बता रही हूँ। आई पर्सनली फील दैट, अब यहाँ ये क्या लिखा है मैंने, ये जो मैंने ऐसे प्लान किया था, अभी दिखाती हूँ एक मिनट। अभी जो हमने ये ऐसे प्लान किया था इसमें से एक रीज़न उठा के यहाँ हम बता देंगे कि ये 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 रीज़न हो सकता है। जैसे I personally feel that the financial burden is one of the major factor responsible for this trend, कि मुझे फील होता है कि फाइनेंशियल जो बर्डन है वो मेन फैक्टर है इस responsible for this trend in the society, कि फाइनेंशियल जो बर्डन हो रहा है कपल्स पे उसकी वजह से वो बच्चे लेट कर रहे हैं। And obviously it has negative impact on both parents. तो ये मैंने बता दिया कि ये इसके disadvantages ज़्यादा हैं एडवांटेजेस, तो हमने नेगेटिव बोल दिया, नेगेटिव इम्पैक्ट हो गया। अब ये तो हमने बताया अपना ओपिनियन, साथ में रीज़न भी दिया हम ये क्यों सोचते हैं। ये पैराफ्रेजिंग होगी, ये अपना ओपिनियन, और ये जो एसे में हम आगे लिखने वाले हैं। दिस एसे शैल, अब ये नॉट ओनली बट ऑल्सो मैं लगाना भूल गई थी, तो ये लगाना है, मैं बताती हूँ कैसे लगाना है। This essay shall not only explain various reasons and की जगह but also why this practice has more drawbacks than merits, ठीक है। तो बट ओनली नॉट ओनली को लगाना इंपॉर्टेंट है। यहाँ शेल की बजाय आप विल भी लगा सकते हो। This essay will not only explain various reasons but also why this practice has more drawbacks than merits, ठीक है। ये सिंपल सा इंट्रोडक्शन हुआ। चलते हैं बॉडी वन पे। बॉडी वन में हमने जो प्लान डिस्कस किए थे, career oriented people follow their passion, financial problem. अब इसको हम कैसे एक्सप्लेन करेंगे देखो। To inaugurate with, to begin with, to initiate with, किसी से भी स्टार्ट कर सकते हो। People are having their own, अब ये टॉपिक को फिर से यहाँ लिखना है। People are having their own children at the later stages because, अब रीज़न भी दे रहे हैं हम। First point, because of their financial problems, career और प्रोफेशनल डिमांड्स, ठीक है, और pursuit. And some may follow their passions first, पहले वो कुछ लोग ऐसे होते हैं जो पैशंस को फर्स्ट फॉलो करेंगे, देन दे कैन मैरी और have children, have their children in this world, ठीक है। ये ब्लू वाला हमने फर्स्ट पॉइंट बताया। फिर उसके बाद फर्स्टली, नहीं ये फर्स्टली रॉन्ग हो जाएगा शायद, पॉइंट तो हम यहाँ कर चुके हैं ना, तो हम यहाँ टू एक्सप्लेन इट मोर करना चाहिए इनफैक्ट।
To explain it more, इसको काट देते हैं। Young couples have less financial resources due to their less salaries initially when they initiate with their job, when they start with their jobs, ठीक है। अब इसी को फिर to explain, to dive into the roots, their demand, their jobs demand more concentration on, मतलब इस पॉइंट को हमने और एक्सप्लेन कर दिया। Uh, uh, their jobs demand more concentration on career making and they do not have, uh, enough time to spend quality time, uh, with their family members, ठीक है। अब ये बीच में enough time, uh, to spend ये, uh, with their families डाल सकते हो, ठीक है। ये काट सकते हो अगर काटना चाहो तो, क्योंकि enough time लिख दिया है। फिर for example, for example, for inst-, for instance मैंने लिखा है in western countries more young couples are working and trying to settle in their lives. तो ये देखो अभी इसका आगे का पोर्शन है, their lives they plan babies in mid thirties और forties, they plan their babies. देखो ये प्रोनाउंस लगाना बहुत इंपॉर्टेंट है, इन मिड थर्टीज़ और फोर्टीज़। अच्छा, moreover some married people want to enjoy their life first. Moreover next point, some married people want to enjoy their life first like travelling, follow their passions. ये फिर से रिपीट हो गया ये वाला पॉइंट, बट आप ट्रैवलिंग मैंने अलग से लिखा, like, um, follow their passions like painting, art and work, and then if they are well settled in their careers then they only plan the babies, plan their babies, ठीक है, plan, then they only bring their babies into this world, ये भी लिख सकते हो। फिर इसका result, thus these are some elements. Now result last में पैराग्राफ को एंड किया, thus these are some elements why married couples choose not to have children at an early age unlike in the past. जैसे पास्ट में हम अर्ली एज में बच्चे करते थे, अब वो नहीं करते, ये reasons हैं, ठीक है। अब चलते हैं बॉडी पैराग्राफ 2 पे, उसको कैसे लिखना है। अब उसमें ये चीज़ आप कंफर्म कर लो कि हमें दोनों चीज़ें लिखनी है, जिसमें आउटवे लिखा है तो भी दोनों चीज़ें हमें लिखनी ही लिखनी है, फिर हम बताएंगे कि कौन सा ज़्यादा आउटवे कर रहा है, ठीक है। तो हमारे पॉइंट क्या है, हेल्थ प्रॉब्लम आ जाएगी और बच्चों के लिए अच्छा होगा, advantages क्या होगा कि वो अच्छे प्रोस्पेरस लाइफ लिखेंगे। तो हम फर्स्ट पॉइंट को एक्सप्लेन करते हैं। फर्दर मोर ब्रिंगिंग, I N G है, further more comma bringing children, ये ऐसे नहीं लिखना, मैं इसको लिखना भूल गई थी, तो यहाँ से स्टार्ट करना है फर्दर मोर, फिर उसके बाद बी छोटा हो जाएगा। Furthermore bringing, bringing children at an early age, uh, और stage have both pros and cons. मैंने लिखा इन दोनों के advantages disadvantages होते हैं। However कोमा, ये फुल स्टॉप है। However I think that, that भी लगा सकते हो, it has more detrimental effect on both parents, ठीक है। वेरियस स्टडीज़, अब मैंने ये अपना अनाउंस कर दिया कि it has more disadvantages. Various studies have shown that women who conceive after a certain age are at a higher risk of miscarriages and, uh, health issues such as infertile, infertile rate or infertility can also be written, can be high at this age. This can, इससे क्या होगा उसका result, this can lead to a problem between husband and wife which can be, which can be, uh, uh, resulted into, which can be resulted into divorce at the end, divorce, sorry divorce नहीं, divorce at the end, ठीक है, ये लिखोगे। To add on next point, this trend would lead to generation gap in society in a, uh, uh, in a nation, ठीक है। On the other hand if a child, now देखो अब advantages लिखेंगे। On the other hand if a child is born to the matured parents with good financial, uh, budgets at home, that baby would enjoy more facility and prosperous growth and better education. देखो ये लिखा छोटा सा लेकिन अच्छी चीज़ें लिखी हैं। ये disadvantages हो गया, point and its result and फिर advantages. अब चलते हैं कंक्लूजन पे। अब कंक्लूजन में क्या है, टू कंक्लूड न्यू ट्रेंड। अब फिर से हम जो टॉपिक है, जो क्वेश्चन स्टेटमेंट है, उसको अलग भाषा, अलग लैंग्वेज में विद सम सिनोनिम्स लिख देंगे। The new trend in society to have children at a later stage of life because of some factors like financial burden and professional demands, although, फिर फुल स्टॉप हो गया। जो हमने वहाँ ऊपर पॉइंट्स लिखे हैं उन्हीं के पॉइंट का नाम लिख देना है। Although it has few advantages such as better life to a child, I profoundly believe that this new development has more drawbacks to individuals and societies. फिर सजेशन भी दे दो। I would like to suggest और I suggest that each couple should plan their babies on time to avoid any health issues. ये आप लिख सकते हो। मैं पूरा ऐसे दिखाती हूँ आपको। ये फुल ऐसे है, introduction, body 1, body 2 and this is conclusion.